गाजर का हलवा तो आपने बहुत बार बनाया होगा, लेकिन इस तरीके से नहीं बनाया होगा। आज हम इस हलवा को दो चम्मच घी और एक कप दूध से बनाने वाले हैं और बिना मावा के भी बनाने वाले हैं। बनाने का जो तरीका है वो एकदम नया है, टेक्सचर एकदम दानेदार है, बहुत ही स्वादिष्ट हलवा हलवाइयों जैसा बन के तैयार होगा। तो hi guys, welcome back to my YouTube channel cook with Hema. तो चलिए इस नए तरीके से हलवा बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में बनी हुई बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर करने में कंजूसी बिल्कुल ना करें। कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए लिया है हमने 700 ग्राम गाजर और 200 ग्राम चुकंदर। तो गाजर को और चुकंदर को हमने अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है। उसके बाद छील के इसके पतले पतले से पीसेस कर लिए हैं, जैसे सलाद में काटे जाते हैं ना, वैसे ही हमने गाजर के पीसेस कर लिए हैं। घिसने में बहुत टाइम लग जाता है, लेकिन अगर ऐसे पीसेस कर लेते हैं तो बनाने में बहुत ही आसानी हो जाती है। हलवा बनाना बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि घिसने के चक्कर में तो हम आलस खाते रहते हैं कि घिसना पड़ेगा, बहुत मेहनत लगेगी, तो हलवा ना बनाया जाए। लेकिन ऐसे जब काट लेते हैं तो बहुत ही आसानी से हलवा बन जाता है। तो यहाँ पर चुकंदर को भी हमने इसी तरीके से काट लिया है और दोनों चीज़ों को एक कुकर में हमने डाल दिया है। और उसके बाद एक कप लिया है हमने दूध, और एक दिन की जितनी मलाई होती है दूध में उतनी मलाई भी हमने उसमें डाल दी है। और ये पूरा दूध हम इसी कुकर में डाल देंगे। ढक्कन को लगा के दो से तीन सीटी लगा लेंगे, क्योंकि चुकंदर थोड़ा देर से पकती है, इसलिए दो तीन सीटी हम आने देंगे। तो यहाँ पर दो तीन सीटी आ चुकी हैं और कुकर की जो प्रेशर है वो एकदम निकल चुकी है। और ढक्कन हटा के देखा तो ये देख लीजिए, गाजर और चुकंदर बहुत ही बढ़िया से पक चुकी हैं। ये देखिए, आपको हम दबा के भी दिखा रहे हैं, एकदम सॉफ्ट हो गई हैं। तो बस हमको ऐसे ही सॉफ्ट गाजर और चुकंदर चाहिए। गाजर और चुकंदर का हलवा बनाने से बहुत ही हेल्दी बनता है और बहुत ही टेस्टी बनता है, क्योंकि बच्चे चुकंदर तो ऐसे खाते नहीं हैं, लेकिन जब इस तरीके से हम हलवा में डालेंगे चुकंदर तो हलवा का कलर, हलवा का टेक्सचर, हलवा का स्वाद और हलवा जो है बहुत ही हेल्दी भी बनेगा। तो बस अब इसको हमें एक चम्मच या एक जिससे दाल निकालते हैं चिमचा की सहायता से, या फिर आप पोटैटो मैशर की सहायता से आप इसको मैश कर लीजिए। ये तो इतनी सॉफ्ट हो गई है कि हमें पोटैटो मैशर या किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ी है, बस ऐसे बड़े चम्मच से ही हमने इसको मैश कर लिया है। और इसमें हल्के हल्के से टुकड़े रह जाने दीजिएगा, क्योंकि जब हल्के हल्के से टुकड़े रह जाएंगे तो हलवा का जो टेक्सचर है वो बहुत अच्छा बनेगा, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। और देखिए ये कितना बढ़िया सा मैश हो गया है। तो अब हमें गैस पर रखनी है कढ़ाई, और कढ़ाई में हमने ये सारा मटेरियल डाल दिया है।
और इसको पाँच मिनट तक हमने भून लिया है। भूनने के बाद ये कुछ इस तरीके से हो गया है। तो गाइज़ आपके साथ हम कढ़ाई में डाल के और भूनने वाला वीडियो शेयर नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि कुछ कैमरे की प्रॉब्लम की वजह से ये वीडियो शूट नहीं हो पाया, तो इसके लिए हम आपसे क्षमा चाहते हैं। आपको इसमें करना कुछ नहीं, गैस पर रखनी है एक कढ़ाई और कढ़ाई में सारे मटेरियल को डाल के मीडियम टू हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसको हमें गाढ़ा कर लेना है। तो बस हमने इसको पाँच छः मिनट तक गाढ़ा किया है और ये इतना गाढ़ा हो गया है। जब ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए तब इसमें डालेंगे हम चीनी। तो यहाँ पर हमने डाला है लगभग, यहाँ पर हमने डेढ़ सौ ग्राम चीनी डाली है। आप अपने हिसाब से चीनी को एडजस्ट कर सकते हैं। अगर गाजर कम मीठी है तो आप चीनी को बढ़ा भी सकते हैं। और चीनी डाल देने के बाद थोड़ी देर में देखेंगे कि चीनी मेल्ट हो गई है और ये हलवा फिर से गीला हो गया है। तो इसको फिर लगातार चलाते हुए हम चार पाँच मिनट तक भूनेंगे और उसके बाद देखेंगे कि ये हलवा फिर से सूखा सूखा सा हो गया है। तो अब हलवा में हम अच्छी शाइन लाने के लिए यहाँ पर डालेंगे एक टेबल स्पून घी। तो गाइज़ अभी तक हमने इसमें घी का यूज़ नहीं किया है। अब हमने यहाँ पर एक चम्मच घी डाला है। तो हमने आपको शुरू में ही बताया था कि दो चम्मच घी से हम यहाँ पर हलवा बनाने वाले हैं। तो अभी हमने सिर्फ एक चम्मच घी डाला है और बहुत ही बढ़िया से इसमें शाइन आ गई है। तो हाँ गाइज़, हम यहाँ पर मावा का यूज़ नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम डालेंगे पनीर। तो यहाँ पर हमने 200 ग्राम पनीर लिया है जिसको हमने पहले से ही ग्रेट कर लिया है। तो इस पनीर को हमने इसमें डाल दिया है, थोड़ी सी पनीर को बचा लिया है ऊपर से गार्निश करने के लिए। पनीर मिलाने के बाद ये हलवा एकदम दानेदार हलवाइयों जैसा कितना बढ़िया कलर वाला हलवा बना हुआ है। खाने में बेमिसाल और बनाने में बहुत ही आसान। तो कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? अगर हमारी रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए और जिन्होंने लाइक कर दिया है उनको दिल से धन्यवाद। तो बस हलवा बन के तैयार है। अब इसमें लगाएंगे हम एक ख़ास तड़का। तो तड़का लगाने के लिए यहाँ पर हमने लिया है एक तड़का पैन जिसमें एक टेबल स्पून घी डाल दिया है, आठ दस बादाम को काट के डाल दिया है और गैस की फ्लेम को लो कर दिया है। बादाम को हमने पहले डाला है क्योंकि बादाम को भुनने में थोड़ा सा ज़्यादा समय लगता है। तो बस कुछ सेकंड तक बादाम को भूनने के बाद यहाँ पे दस बारह काजू को डाल दिया है। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद के कोई भी डाल सकते हैं और इसमें पाँच छः इलायची के दाने को कूट के डाल दिया है और तड़का बन के तैयार हो गया है। तो ये हमने हलवा के ऊपर डाल दिया है। इससे पहले भी हमने आपके साथ गाजर के हलवा, गाजर के खीर की रेसिपी शेयर की, आप सबने उसको बहुत पसंद किया। तो आप हमारे चैनल पे जाकर वो तरीका भी देख सकते हैं, आपको बहुत पसंद आएगा।
सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। थोड़ी सी पनीर भी ऊपर से डाल दी है। और जब आप ये तड़का ऊपर से लगाएंगे तो आप देखेंगे कि हलवा का टेस्ट बहुत ही अच्छा आया है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। हलवाइयों से बिल्कुल भी कम नज़र नहीं आएगा आपको। तो रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए। तो गाइज़ मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए ईट हेल्दी थिंक हेल्दी।